Hello everyone, welcome back to commerce point. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Walter model के बारे में। Walter model dividend policy का एक इंपॉर्टेंट मॉडल है, जिसे हम theory of relevance भी कहते हैं। रेलिवेंस का मतलब है कि रिलेशन होना। तो ये मॉडल किन दो चीज़ों के बीच में रिलेशन शो करता है? एक है हमारा डिविडेंड डिसीज़न, दूसरा है वैल्यू ऑफ फर्म। तो इस थ्योरी के अकॉर्डिंगली फर्म अगर डिसीज़न लेती है डिविडेंड से रिलेटेड, चाहे डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन हो, चाहे सारा का सारी अर्निंग को रिटेन से रिटेन करने से रिलेटेड डिसीज़न हो, दोनों ही डिसीज़न जो है वो कंपनी की वैल्यू पर फ़र्क डालेंगे, असर डालेंगे। इसलिए इसको theory of relevance भी कहते हैं। Walter model जो है प्रोफेसर जेम्स ई वॉल्टर ने दिया है, उन्हीं के नाम से इस मॉडल का नाम पड़ा है। आप इस इनका नाम ज़रूर याद कीजिएगा, कई बार एमसीक्यू में ऑथर का नाम पूछ लिया जाता है। So the dividend are relevant and have a bearing on the firm's share price. तो कंपनी की वैल्यू के ऊपर, कंपनी की शेयर प्राइस के ऊपर इफ़ेक्ट डालेगा कंपनी जो भी डिविडेंड का डिसीज़न लेती है। Investment policy can not be separated from the dividend policy. तो कंपनी ने जब भी इन्वेस्टमेंट रिलेटेड डिसीज़न लेने हैं तो dividend policy जो है वो इन्वेस्टमेंट से के ऊपर हमारा असर डालेगी। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कंपनी ने सौ रुपये कमाए, अगर कंपनी सौ रुपये के सौ रुपये अपने शेयर होल्डर को एज अ डिविडेंड दे देगी तो कंपनी के पास री इन्वेस्ट करने के लिए पैसा नहीं बचेगा, कंपनी को दोबारा से मार्केट के ऊपर डिपेंड होना पड़ेगा। इसका मतलब कि डिविडेंड कितना हमने सर्कुलेट किया है, कितना डिस्ट्रीब्यूट किया है, उसका डायरेक्ट इफेक्ट जो है वो इन्वेस्टमेंट के ऊपर पड़ रहा है। अगर कंपनी सौ रुपया कमा रही है और सौ का सौ अपने पास रिटेन करके रख रही है तो उस वजह से कंपनी को बाहर डिपेंड नहीं होना पड़ेगा, सारे पैसे वो खुद इन्वेस्ट कर सकती है। तो इस तरह से dividend policy और इन्वेस्टमेंट पॉलिसी दोनों ही क्या है, इंटरलिंक्ड है। Walter model show a clear relationship between two factors. दो चीज़ें आपने याद करके रख लेनी है। इस पूरे मॉडल में हम दो चीज़ों की बात करेंगे। एक है इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, जिसको हम आर से डिनोट करेंगे। दूसरा है कॉस्ट ऑफ कैपिटल। पूरी की पूरी थ्योरी इन्हीं चीज़ों के ऊपर जो है घूमेगी। सो, हमारे पास इस मॉडल के अंदर तीन तरह की फर्म्स आएंगी, ग्रोथ फर्म, डिक्लाइन फर्म और एक बैलेंस्ड फर्म होगी। ठीक है, सबसे पहले है ग्रोथ फर्म। ग्रोथ फर्म जो है वहाँ ऐसी फर्म्स होंगी जहाँ पर आर जो है that is greater than K. K का मतलब है कॉस्ट ऑफ कैपिटल और आर का मतलब है रेट ऑफ रिटर्न। सो अगर हमारा इन्वेस्टमेंट के ऊपर इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न जो है वो ग्रेटर है as compare to cost of the capital, इसका मतलब कंपनी अगर अपने पैसे जो है जितना भी अर्न कर रही है अगर उसको फर्दर इन्वेस्ट कर देगी तो कंपनी को बहुत ज़्यादा अच्छी अर्निंग्स होंगी। कॉस्ट जो है कम है, रिटर्न जो है ज़्यादा है। सिंपल लीजिए रिटर्न और कॉस्ट, अगर आर ज़्यादा है, रिटर्न ज़्यादा है, के कम है मतलब कि कॉस्ट कम है, तो उस केस में कंपनी को क्या करना चाहिए, firm should retain the earnings because, because it possesses better investment opportunities. इसका मतलब कंपनी के पास इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बहुत अच्छी है, तो कंपनी को डिस्ट्रीब्यूट करने की जगह अपने पैसे को रिटेन करके रखना चाहिए, ठीक है, री इन्वेस्ट कर देना चाहिए। तो इस केस में फर्म जो है उसकी pay out ratio, pay out ratio का मतलब है कि वो अपने शेयर होल्डर को कितना पैसा दे रही है, तो पे आउट रेशियो जो है वो कितनी होगी, ज़ीरो होगी। डिक्लाइन फर्म की बात करें तो इनकी कॉस्ट जो है वो ज़्यादा होती है, रिटर्न कम होता है, क्योंकि आपके पास रिटर्न ज़्यादा नहीं है, इसका मतलब आपके पास इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा नहीं है। सो इट इज़ बेटर कि अगर आप अपनी अर्निंग को शेयर होल्डर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दो, तो डिक्लाइन फर्म के केस में पे आउट रेशियो जो है वो हंड्रेड परसेंट होती है। अब हम बात करें ऐसी फर्म जिनके लिए कॉस्ट ऑफ कैपिटल और इन्वेस्टमेंट के ऊपर रिटर्न जो है वो इक्वल रहता है, यानी कि R is equal to the K. तो ऐसी कंपनी के केस में ये कंपनी के ऊपर, फर्म के ऊपर डिपेंड करता है, वो जो है ज़ीरो पे आउट रेशियो भी रख सकती है और हंड्रेड परसेंट पे आउट रेशियो भी रख सकती है। इसका मतलब है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। Firm dividend policy has no effect on the firm's value. Here the firm is indifferent towards how much is to be retained or and how much is to be distributed among the shareholder. So दोनों में से हम कोई भी डिसीजन ले सकते हैं। हर एक थ्योरी के अंदर उसकी assumptions जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रहती हैं। अगर हम assumptions को लिफ्ट आउट करते तो वो थ्योरी जो है वो रियलिटी में एप्लीकेबल नहीं होती। एजम्पशन के साथ ही वो थ्योरी चलेगी। सो एजम्पशन इस थ्योरी की क्या है?
All financing is done through the retain earning. इसका मतलब कंपनी जो है एक्सटर्नल फाइनेंसिंग बिल्कुल भी नहीं कर रही। Rate of return, cost of capital remain the constant. R और के जो है वो क्या रह रहा है, हमारा कांस्टेंट रह रहा है। All the earnings are either retain, जितना भी अर्न कर रही है कंपनी जहाँ तो वो रिटेन करेगी, रिटेन का मतलब है ज़ीरो पे आउट रेशियो, जहाँ वो डिस्ट्रीब्यूट करेगी, डिस्ट्रीब्यूट का मतलब है hundred percent pay out ratio. So growth firm जो है उसके केस में zero percent pay out ratio रहेगी और जो हमारी डिक्लाइन फर्म है उस केस में पे आउट रेशियो हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। The earning per share and the dividend per share remain the constant. So EPS और डीपीएस दोनों क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। फर्म की जो लाइफ है वो क्या रहेगी, प्री प्रैक्चुअल रहेगी, ठीक है, वो चलती रहेगी, छोटे मोटे सर्कमस्टांसेस का उसके ऊपर इफेक्ट नहीं पड़ेगा। याद रखिएगा ये assumptions आपने ज़रूर याद करनी है क्योंकि कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम में इसी के बीच में से एमसीक्यूज़ फ्रेम किए जाते हैं। अब क्रिटिसिज्म, क्रिटिसिज्म अगर आप assumptions को हटा दें तो उनका क्रिटिसिज्म बन गया। पहले ही हमारे पास एजम्पशन है कि कोई एक्सटर्नल फाइनेंसिंग नहीं है, जो कि गलत है। फर्म जो है वो शेयर होल्डर, डिबेंचर्स, इन सब के थ्रू फाइनेंसिंग करती हैं। सो इनके, इनका कितने आपने अमाउंट ली है उसका इफेक्ट भी जो है फर्म के शेयर वैल्यू के ऊपर पड़ेगा। अगर हम बोरोइंग ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक है, और शेयर होल्डर जो है उनके लिए रिटर्न कम पड़ जाएंगे क्योंकि पहले हम बोरोड फाइनेंसिंग के ऊपर उन्हें रिटर्न देंगे, तो इस तरह से शेयर होल्डर के माइंड में आ जाएगा कि उनकी सिक्योर, सिक्योर्ड नहीं है उनकी इन्वेस्टमेंट, सो इसका इफेक्ट भी पड़ेगा। बट इन सब चीज़ों को Walter model में कंसीडर नहीं किया जाता। Walter model एप्लीकेबल है सिर्फ उन्हीं फर्म के केस में जो कि इक्विटी फर्म्स हैं, यानी कि इक्विटी शेयर के थ्रू फाइनेंसिंग कर रही हैं। It is assume that cost of capital remain constant, लेकिन अगर हम फर्म की बात करें तो बहुत सारे रिस्क होते हैं। इन रिस्क के चलते हुए फर्म जो है उसके कॉस्ट ऑफ कैपिटल चेंज हो जाएगी। अगर, अ, किसी भी इन्वेस्टर को लग रहा है कि उसकी मनी, उसकी इन्वेस्टमेंट सेफ नहीं है, तो वो कंपनी से ज़्यादा कॉस्ट पर डिमांड करेगा, वो कंपनी से ज़्यादा इंटरेस्ट, ज़्यादा डिविडेंड जो है एक्सपेक्ट करेगा। तो इस तरह से हमारी जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है वो भी चेंज होती रहती है। I hope you will like this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है then don't forget to subscribe Commerce Point. Thank you everyone.